हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल ट्यूटर पॉलिश पर। और दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट प्रियव्रत सिंह। तो दोस्तों आज फिर से एक वीडियो लेकर आया हूं जिसमें मैं आपके लिए बताऊंगा जो आपका BA1st year के सब्जेक्ट है एंशिएंट हिस्ट्री यानी कि प्राचीन भारत 1205 एडी का, उसके मैं कुछ Important Questions आपके साथ शेयर करूंगा। तो दोस्तों बहुत सारे लोगों के कमेंट आए मेरे प्रीवियस वीडियो पर और उसमें मैंने यूनिट वन के कुछ Important Questions आपके साथ शेयर किए थे वीडियो के थ्रू। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया और उनका कहना यही है कि यूनिट टू के भी क्वेश्चन दीजिए, Important Questions. तो आपके लिए हाजिर है आज का वीडियो जिसमें मैं आपके लिए समझाऊंगा यूनिट टू के कुछ Important Questions जो कि आपके एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री से रहेंगे। आइए देखते हैं किस तरह के क्वेश्चंस आपके लिए आ सकते हैं आपके अपकमिंग एग्जाम्स में। दोस्तों ये वीडियो सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए है, चाहे आप देवी अहिल्या से पढ़ रहे हो, चाहे आप बीयू से पढ़ रहे हो, एमपी की सभी यूनिवर्सिटीज़ के लिए वीडियो है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो हमेशा की तरह लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो दोस्तों आप देख सकते हैं स्क्रीन पर ये यहाँ पर दिया हुआ इकाई दो। तो क्वेश्चन नंबर वन से मैं शुरुआत कर रहा हूँ यहाँ पर दोस्तों, और आपके लिए पहला क्वेश्चन महाजनपद से रिलेटेड पूछा गया है। तो महाजनपद किसे कहते हैं? दोस्तों अगर आपको थोड़ा सा मैं बताऊं तो आपके लिए मैं बताना चाहूँगा यहाँ पर कि एक ऐसा टाइम पीरियड भी था हमारे देश में आज से 2000 साल पहले लगभग लगभग जब महाजनपद होते थे, और इन महाजनपदों में 16 महाजनपद थे टोटल। मतलब मैं ये बोल सकता हूँ गाइस आपसे कि भारत उस समय 16 महाजनपदों में विभाजित था। जैसे आप देखते हो कि आज हमारे मध्य प्रदेश है, उत्तर प्रदेश है, यानी कि भारत में 28 राज्य हैं। उसी तरह से उस समय 16 महाजनपद थे, जिनमें से अवंती, कुरु, चेदी, पांचाली, ये कुछ महाजनपदों के नाम थे। तो जब मैं आपके इसके आंसर समझाऊंगा तब मैं आपके लिए डिटेल में एक्सप्लेन कर दूंगा। चलिए चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पर। लिखा हुआ है बौद्ध धर्म का प्रादुर्भाव कैसे हुआ एवं इस धर्म की स्थापना किसने की थी। दोस्तों मोस्ट Important Question है बौद्ध धर्म से रिलेटेड, तो आपको पता ही होगा बौद्ध धर्म का प्रादुर्भाव से मतलब बौद्ध धर्म की शुरुआत कैसे हुई और इस धर्म की स्थापना किसने की थी। कई बार क्या होता है एग्जाम में ऐसे टफ वर्ड्स आ जाते हैं तो उनका भी आप एक मीनिंग एडवांस में याद करके चलिए। प्रादुर्भाव का मतलब होता है शुरुआत होना। तो इस धर्म की स्थापना किसने की थी? तो आप जानते हैं सिद्धार्थ जो थे उन्होंने बौद्ध धर्म की शुरुआत की थी। इनका बचपन का नाम सिद्धार्थ था। आगे जाकर इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई और ये बन गए महात्मा बुद्ध। तो आज जिनको आप बुद्ध के नाम से जानते हैं उनका बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। अगला क्वेश्चन हमारा दोस्तों, जैन धर्म की शुरुआत कैसे हुई तथा इस धर्म की स्थापनाकर्ता कौन थे? तो बौद्ध धर्म का जो क्वेश्चन था उसी जैसा बौद्ध जैन धर्म का क्वेश्चन भी आपके लिए आ सकता है। और जैन धर्म में भी यही पूछा है आपसे शुरुआत कैसे हुई। तो शुरुआत दोस्तों आपको पता ही होगा कि सिक्स सेंचुरी बीसी के आसपास, मतलब छठवीं शताब्दी ईसा पूर्व में बौद्ध धर्म जैन धर्म समकालीन थे, एक साथ इनका आगे पीछे शुरुआत हुई ऐसा माना जाता है। स्थापनाकर्ता की मैं बात करूं तो जो महावीर स्वामी हैं वो जैन धर्म की स्थापना करता थे, ये भी आप ध्यान रखिएगा। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं फोर्थ क्वेश्चन की। दोस्तों फोर्थ क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, देखिए सिकंदर ने भारत पर आक्रमण सबसे पहले भारत के किस क्षेत्र पर किया? तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जिस समय मगध था, मगध मतलब आज बिहार में एक प्लेस है जो मगध के नाम से उस समय जाना जाता था, और इसके ऊपर मौर्यों ने राज किया था, मौर्य साम्राज्य ने मगध के ऊपर राज्य किया था।
तो दोस्तों उस मगध के टाइम पर भारत के ऊपर एक ग्रीक आक्रमणकारी ने अटैक किया था, उसका नाम था सिकंदर, जिसको किताबों में आप सिकंदर महान पढ़ते हो। तो ये जो सिकंदर है इसने भारत पर आक्रमण सबसे पहले भारत के किस भाग पर किया ये आपके लिए बताना है। तो बहुत छोटा क्वेश्चन है, बहुत छोटा इसका आंसर बनेगा, लेकिन आपको पता होना चाहिए। तो जैसा कि मैं हमेशा बोलता हूँ हर एक वीडियो में कि मैं आपके लिए बस क्वेश्चंस दे रहा हूँ, अगर आप लोग मुझसे कमेंट करेंगे, पूछेंगे कि हमें इसके आंसर्स भी चाहिए तो मैं आपको प्रोवाइड करूँगा। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। सिकंदर कहाँ का राजा था? तो जैसा कि आप लोगों को पता हो कि सिकंदर दुनिया का राजा था सिकंदर। अगला क्वेश्चन है, सिकंदर के आक्रमण का भारत पर क्या प्रभाव पड़ा? तो दोस्तों सिकंदर का जो आक्रमण था उस पर भारत का कई प्रभाव पड़े। पहली बात तो ये सामने आई कि भारत पर पहली बार किसी विदेशी आक्रमणकारी का कब्जा हुआ था, अटैक हुआ था। दूसरा प्रभाव ये हुआ कि हमारी अर्थव्यवस्था पर भी उसका फ़र्क पड़ा। बहुत सारे जो महाजनपद थे उनमें से कई राजाओं ने सिकंदर के साथ डील कर ली थी। तो ऐसे कई तरह के कारण आप लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, मौर्य राजवंश की स्थापना किसने की थी? तो मौर्य राजवंश की स्थापना चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी, ये आप ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, मौर्य राजवंश के प्रशासन के बारे में बताइए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये जरूर पूछा जाएगा आपसे मौर्य राजवंश के प्रशासन के बारे में। अगला क्वेश्चन, मौर्य साम्राज्य का पतन कैसे हुआ लिखिए। तो नाइन्थ क्वेश्चन आपसे बोल रहे हैं कि कैसे पतन हुआ इस मौर्य साम्राज्य का, इसके कारण लिखिए। तो दोस्तों मौर्य साम्राज्य का पतन के पीछे भी उनके ही महामंत्री यानी कि जो आखिरी मौर्य राजा था उसके ही महामंत्री था पुष्यमित्र शुंग, उसने राजा को मारकर अपनी डायनेस्टी, अपना साम्राज्य शुरू किया था, जिसको बोलते हैं हम लोग शुंग साम्राज्य या शुंग वंश। तो पतन कैसे, उसके पीछे एक और भी कारण हो सकते हैं। मौर्यों की स्थिति समय के साथ ख़राब होती चली गई थी। बहुत ज़्यादा जो राजा आए बाद में मौर्य साम्राज्य में, शुरू में चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक जैसे महान राजा थे, लेकिन बाद में कुछ राजा ऐसे आए जो कहीं ना कहीं जनता पर बहुत ज़्यादा अत्याचार करने लगे और चीज़ें बिगड़ती चली गईं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम, पुष्यमित्र शुंग के द्वारा कौन से वंश की स्थापना की गई एवं उसकी उपलब्धियों के बारे में लिखिए। तो मैं आपको क्वेश्चन नंबर नाइन में अभी बताया दोस्तों, पुष्यमित्र शुंग के द्वारा शुंग वंश की स्थापना की गई थी, उसकी उपलब्धियों के बारे में आपको लिखना है। इलेवेंथ क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, गौतमीपुत्र शातकर्णी कौन था एवं उसकी उपलब्धियों के बारे में लिखिए। ये जो क्वेश्चंस होते हैं ना गाइस उपलब्धियों वाले, ये क्वेश्चन जरूर आप लोग देख लिया करो, बिकॉज रिलेटेड क्वेश्चन जरूर आता है उपलब्धियों से रिलेटेड। तो गौतमीपुत्र शातकर्णी, पुष्यमित्र शुंग, इनके क्वेश्चन जरूर पूछेंगे आपसे। कुषाण वंश का संस्थापक कौन था? तो कनिष्क जो था वो कुषाण वंश का संस्थापक था। एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपके लिए हो सकता है। तो दोस्तों आई होप आपको सब कुछ समझ में आया होगा वीडियो में। वीडियो बहुत ज़्यादा शॉर्ट है, लेकिन आपके लिए मैंने वही क्वेश्चन बताने की कोशिश की जो आपके Syllabus से रिलेटेड हैं। मतलब मैंने इसमें कहीं से भी कुछ बाहर से आपके नहीं दिया हुआ है। जो आपका एन ई पी का Syllabus है बी ए फ़र्स्ट ईयर वालों के लिए वही चीज़ें मैंने यहाँ पर मेंशन की हुई हैं। इसके अलावा आप और भी चीज़ों को सर्च कर सकते हैं अपने लेवल पर। मिलता हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए हमारा चैनल ट्यूटर पॉलिश। जय हिंद, वंदे मातरम।